जीवन है तो दुख है, जीवन है तो संघर्ष है, लेकिन जीवन में सतत दुख, जीवन में सतत संघर्ष यह है, तो क्यों है? जीवन बहते पानी की तरह है, और सुख दुख इसके दुख किनारे हैं, लेकिन एक इनसान कब तक दुखों के किनारे भटकता रहेगा? दुनिया के लोगों के लिए वो एक जमतकार है, लेकिन वो खुद लोगों के लिए है, पवित्र ईश्वर भक्त राजेश कुमार कोटवार जी, एक ऐसा नाम जो भविश्य में जाग कर बदल देते हैं लोगों की तक्ती है एक नहीं, कई बार लोगों ने देखा है पवित्र ईश्वर भक्त कोटवार जी का जमतकार एक नहीं, कई बार सच हुई है पवित्र ईश्वर भक्त कोटवार जी की भविश्य बानी ये कुछ ऐसे सच है जिन्हें अपनी योग की ताकत से पवित्र ईश्वर भक्त कोतवाल जी ने बहुत पहले ही जान लिया था वाकई ये पवित्र इश्वर भक्त कोतवाल जी की त्रिकाल दर्शी शक्ती है जिसने उन्हें तमाम लोगों के बीच लोकप्रिय बना दिया है इश्वर के पवित्र भक्त कोतवाल जी का मकसद विश्वशान्ती और हर प्रानी की खुशहाल सिंदगी है वो अपने दिव्य ग्यान से जादा से जादा लोगों को लाभ पहुचाना चाहते हैं इसलिए उन्होंने अपने उस ग्यान को इश्वर के आदीश के बाद अमरित कलश सत्य चरित मानस नाम की एक पवित्र पुस्तक में नहित कर दिया है अमरित कलश में धर्म, आध्यात और विज्ञान का संगम ने पवित्र इश्वर भक्त कोतवाल जी का कहना है कि अगर इंसान उस पवित्र पुस्तक में नहित दिव्य ग्यान को अपने जीवन में उतार ले तो वो तमाम परिशानियों से मुक्त हो सकता है पवित्र पुस्तक अमरित कलश में कोतवाल जी ने उन सभी दैविय अनुभूतियों का भी जिक्र किया है जो उन्हें समय समय पर होती रही है इस पवित्र पुस्तक में भूत, वर्तमान और भविश्य में खटने वाली कई खटनाओं के बारे में लिखा गया है अमरित कलश में दिव्य ज्यान की कंगा बेह रही है जो मानव कल्यान के लिए है आज देश में भोले भाले लोगों को बहकाने के लिए, बर्गलाने के लिए कई लोग विभिन रुपों में मौझूद है लेकिन जो अपने दिव्य ज्यान से दैविय शक्तियों की सीमाओं को समझ लेते हैं, वही ईश्वर के सच्चे भक्त होते हैं ईश्वर उनका मार्ग दर्शन करते हैं, वो हमीशा ईश्वर से चुड़े रहते हैं इसी तरह पवित्र ईश्वर भक्त कोटवाल जी भी सच के सूरज की तरह चमक रहे हैं एक ऐसा सूरज जो अंधविश्वास के अंधियारे को दूर करता है भटके हुए लोगों को रास्ता दिखाता है, आध्यात्म के द्वार खूलता है मूक्ष के उपाय बताता है, और अंधेखे भविश्य की पर्तों में चांकर लोगों की तमाम समस्याओं का समाधान करता है बात चाहे ठैरो की हो, जोतिश की हो, वास्तो की हो, रतनों से उप्चार की हो, या फिर योग और आध्यात्म की पवित्र ईश्वर भक्त कोत्वाल जी में इन समस्त विद्याओं का ईश्वर की क्रिपा से संगम दिखता है और इनकी यही वो खासियत है, जिसने उन्हें हर आम और खास का चहीता बना दिया है किसी के गुरु, किसी के मार्ग दर्शक, किसी के तारणहार, पवित्र ईश्वर भक्त कोत्वाल जी सबके हैं, सबके लिए हैं और ऐसे में अगर आप चाहें, तो आप भी कोत्वाल जी की आध्यात्मिक शक्तियों का लाग उठा सकते हैं अगर आप अपने आपको जानने की पवित्र कोशिश करना चाहते हैं, तो पवित्र ईश्वर भक्त कोत्वाल जी से मिलिए और फिर देखी, कैसे खुशहाल हो जाती है आपकी दुनिया